अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को दबाएं दोस्तों में सेर करें ऐसे ही नहीं नहीं वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए इस टुडेंट आपको मैं बता दू कि BAC Math से रिलेटेड मैं वीडियो अप्लोड करता हूँ इससे पहले मैं McLaurin theorem पे टू वीडियो आलेडी अप्लोड कर चुका हूँ दो प्राबलम दो कोश्चन आलेडी साल्वड है अगर आप देखे नहीं है तो लिंक आई बटन में है व सब्सक्राइब करना कि यह होता है ठीक है ना तो उससे पहले मैं आपको वीडियो नमर वन में बता चुका हूँ कि जो मैं एक इंपोर्टेंट मैकलॉरें सिरीज बोला था याद करने के लिए अगर आपको वो याद है तो आप कर ले जाएंगे नहीं याद है तो नहीं कर पाएंगे तो मैं बार बार हर एक वीडियो में उसको लिखता हूँ तो हमारे पास है कि बाई मैकलॉरें बाई मैकलॉरेंस थीरोम या सिरीज जो भी बोले वी हमें पता है कि य इकोल्स टू क्या होता है य इकोल्स टू आफ जीरो प्लस एक्स इंटू आफ जीरो प्लस एक्स स्क्वाइर अपान क्या टू फैक्टोरियल वाई टू आफ जीरो प्लस एक्स क्यूब अपान थिरी फैक्टोरियल वाई थिरी आफ जीरो प्लस एक्स टू दी पावर फोर अपान फोर फैक्टोरियल वाई फोर आफ जीरो ऐसे हमारा ये चलता जाएगा ठीक है ना अब हम क्या करेंगे कि हम य आफ दिया है इसको मैं consider कर लोंगा तो लिखोंगा कि let y equals to cos of x ठीक तो हमारे पस y आ गया तो हमें चाहिए क्या yf0 चाहिए तो इसको find out करेंगे इसको find out करने के लिए simply yf0 equals to जहांप x है cos x है न हमारा तो हम लिखेंगे cos of 0 और इसकी value क्या होती है 1 होती है ठीक अब हमें y1 निकाल तो हम क्या करेंगे इसी को x के respect में differentiation करेंगे तो लिखेंगे कि यहां पर y क्या हो जागा y1 हो जागा फिर से cos x का होता है माइनस आप sin x student अगर आपको differentiation के formula नहीं आदा है तो प्लीज उसे याद कर लीजिए फिर यही आपको समझ आएगा ने तो नहीं समझ आगा ठीक है न फिर y1 of 0 हम find out करेंगे तो इसका हमारे पास sin यहां पर क्या होगा प्लीज वीडियो को completely दखें अब y3 निकालना के लिए मैं इसको ही x के respect में differentiate करूंगा तो मैं बार बार लिखने नहीं जा रहा हूं कि differentiating with respect to x आपको इतना समझ आना चाहिए ठीक है न तो हम क्या करेंगे कि y3 होगा y2 का y3 होजागा फिर से माइनस और sin cos x का क्या होता है माइनस अब sin x होता है तो हमारे पास यह क्या आजागा positive आजागा ठीक हमारे पास यह होगा sin x ठीक अब हम y3 आफ 0 find out करेंगे तो y3 आफ 0 की value क्या होगी sin 0 की value हमारे पास 0 ही होती है ठीक है न अब यह सब value हम find out कर लिए तो हम क्या करेंगे कि जो यह value निकाले हैं इसको equation number 1 में put करेंगे तो लिखेंगे कि putting या put the values बिल्कुल step by step solve कर रहा है तो please completely देखिए in equation put the values in equation 1 तो हमें क्या मिलेगा हमें मिलेगा कि आप देख लीजे जहां पर y है यहां पर देखिए y है y equals to में क्या consider कि यहां कॉस x तो यहां पर क्या करूंगा कॉस x put करूंगा फिर से हमारे पास y of 0 y of 0 की value 1 आई है तो यहां पर क्या लिखेंगे 1 फिर से plus x है फिर into फिर y of 0 की value क्या है 0 है तो वहां पर 0 लिखेंगे फिर x square अपान 2 factorial है फिर से y2 2F 0 की value क्या है हमारे पास है minus of 1 ठीक ना तो उसको put करेंगे तो minus 1 ठीक plus x3 upon x to the power 3 upon 3 factorial फिर y3 of 0 की value हमारे पास क्या आई है 0 आई है तो मैं उसको 0 put करूंगा फिर इसी तरह मेरा आगे बढ़ते जाएगा ठीक ना अब मैं इसको थोड़ा simplify करके लिख हूँ simplified way में तो मैं लिख सकता हूँ कि cos x equals 2 जो हमारा expansion आगा 1 प्लस यह तो 0 हो जाएगा यहाँ पे sorry यहाँ पे minus होगा क्योंकि यह minus आगे जागा ना तो minus of x square upon 2 factorial ठीक फिर से हमारे पास क्या होगा फिर प्लस होगा x to the power क्या आगा यह तो 0 हो जागा क्योंकि 0 का multiply करेंगा फिर अगला जो होगा यह तो वह एक्स टूदी पावर हमें याद है हम लिख दे रहा है एक्स टूदी पावर 4 अपन 4 factorial आपको भी याद होना चाहिए फिर से माइनस यह हमारा question solve होता है second question हमारे पास है कि prove that a to the power x plus 1 x log a plus bracket में x log a का holy square अपन 2 factorial plus x log a to the power 3 upon 3 factorial plus dot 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 x log a to the power n अपन n factorial plus dot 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 प्रूफ करिए Maclaurin's theorem से कि a to the power x equals to इतना होता है आपको उता चुका हूँ कि prove करने के लिए सबसे पहली बात आपको याद होना चाहिए Maclaurin's theorem या Maclaurin's series जो कि मैं video number one में बता चुका हूँ इससे पिछला question just कराया हूँ उसमें भी बताया हूँ ठीक है तो मैं प्रूफ करूँगा कि प्रूफ देखिए कैसे करते हैं तो हम लिखेंगे कि y equals to हम जानते हैं कि Maclaurin's theorem लिखेंगे कि हम by Maclaurin इसससे पहले ज़स्ट कराया है बाइ Maclaurin's theorem क्या we have हमें पता है कि y equals to क्या होता y equals to y of 0 plus x into फिर से क्या हो y1 of 0 plus x to the power 2 upon 2 factorial y 2 of 0 plus x to the power 3 upon 3 factorial y 3 of 0 plus x to the power क्या 4 upon 4 factorial y 4 of 0 ऐसे आता है चला जाता है ठीक न इसको आप equation number 1 consider कर ले ठीक अब हम क्या करेंगे कि y of 0, y1 of 0, y2 of 0 इन सबकी value find out करके इस equation number 1 में put करेंगे y हमारा result हो जाएगा तो सबसे पहले हमें y of 0 निकाला है तो हमें y तो पता होना चाहिए को होना है तो हम consider करेंगे जो कि let y equals to क्या है हमारे पास a to the power x है ठीक तो y मिल गया अब हमें y of 0 निकाल लेते हैं आपको याद होना चाहिए a to the power x log a होता है ठीक अब मैं y1 की value मतलब y1 of 0 find out करूंगा तो हम क्या करेंगे a to the power x के जगर मैं पूर इसको ऐसे भी तो लिख सकता हूं कि a to the power x equals to क्या यहाँ पर लिख सकता हूं कि y यहाँ से replace करके फिर से log फिर से a तो मैं क्या करूंगा यहाँ बैलू find out करूंगा y1 of 0 तो यहाँ पर लिखूंगा कि y of 0 फिर से log a ठीक तो इसको लिख सकते हैं y of 0 की value अभी देख लिए 1 आई है जो यह आया है हमारा y1 equals to ठीक इसको आर यहाँ पर लिख दीजिए ऐसे लिख सकते हैं तो y1 को क्या करेंगे हम x के respect में differentiation करेंगे बार बार लिखने नहीं जाना उनकी referencing with respect to x आप समझ सकते हैं ठीक है न तो y1 को क्या हो जागा y2 हो जागा और इसका u into sorry u into b से नहीं होगा कि यहाँ पर log a जो है वो constant है तो log a तो बाहर आ जागा तो y क्या होगा y1 हो जागा y1 और log a as it is ठीक तो अब मुझे y2 मिल गई अब मैं y2 of 0 find out करूंगा तो y2 of 0 equals to गया लिख सकते हैं कि y1 of 0 और into में क्या log a है तो y1 of 0 की value देख लिए यह लोग a है ठीक तो log a into log a log a यहाँ पर है तो क्या लिख सकते हैं log a का log a का whole square लिख सकते हैं ठीक उसी तरह मैं y3 find out करूंगा तो देख लिए यह मारे पास होगा कि y3 इसी को क्या करेंगे कि x के respect में फिर differentiation कर देंगे तो y2 का क्या होगा y3 हो जागा और y1 का क्या होगा y2 हो जागा और log a तो constant है तो मैं फिर से क्या करूंगा कि y3 of 0 find out करूंगा जो कि मेरा requirement है तो उसके लिए मैं क्या करना पड़ेगा y2 of 0 फिर से log a ठीक तो y2 of 0 मैं क्या भी निकाला हूँ y2 of 0 मैं find out क्या हो कि log a का whole square तो log a का whole square into log a यही मेरा तो हमारे बस क्या होगा log a to the power 3 आ जागा ठीक है ना उसी तरह मैं और भी find out कर सकता हूँ तो मैं क्या करूंगा general एक निकाल दे रहा हूँ that is yn ऐसे मैं सबके बारे में सोच सकता हूं तो मैं क्या करूंगा yn निकाल लोंगा ठीक है ना इसको करने के लिए मैं क्या क्या हूं इससे इससे एक पीछे क्या आया होगा yn-1 तो इसको differentiate करेंगे x के respect में क्या होगा तो तो हमारे पस यहाँ पर होगा कि yn-1 और यहाँ पर लॉग ए क्या है constant है ठीक है ना तो हमारे पस यहाँ पर हो जागा yn आफ 0 क्या होगा यह होगा कि लॉग a to the power n का power n ठीक है ना अब इन सब की value में क्या करूंगा equation number 1 जो find out किये थे उसमें put करेंगे तो मैं equation number 1 आपके लिए फिर से एक बार लिख दे रहा हूँ क्योंकि वही important है उसको याद भी करना आपको है तो equation 1 हमारे पस क्या था y equals to y of 0 plus x into y1 of 0 plus x square upon 2 factorial y 2 of 0 plus x cube upon 3 factorial y 3 of 0 यही हमारा था ठीक है ना अब हम क्या करेंगे कि simply यहाँ पर ऐसे हम करते जाएं तो कभी तुम्हेरा क्या आगा x to the power n अपन यन फैक्टोरियल y यन आफ 0 आगा फिर से ऐसे आगे चलते जागे ठीक है ना अब मैं क्या करूंगा simply value find out कि यहां उसमें put करूंगा तो y को मैं क्या कंसीडर किया था य को मैं कंसीडर किया था e to the power x तो इसको मैं put कर दिया और y of 0 की value मैं आपको दिखा दो कि 1 लेके आया हूं आप देख लीजेओ यहां पे yf0 की value 1 है फिर y1f0 की value क्या है log A है तो आप ऐसे देख लिए ठीक है तो यहां पे क्या होगा 1 होगा 1 होगा फिर से x तो है ही और y1f0 की value क्या होगी log A ठीक अब मैं क्या करूंगा कि plus x square upon 2 factorial तो है फिर से y2f0 की value क्या है log A का whole square आप चाहे तो वीडियो को बैक करके तो फिर से देख सकते हैं फिर से plus x cube upon 3 factorial फिर से y3f0 की value क्या है log A to the power 3 है प्लस डॉट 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 ऐसे चलता गया है जब फिर से plus x to the power n upon n factorial और yn of 0 की value क्या है log A to the power n है देख लिजिए log यह bracket है log A to the power n फिर से ऐसे चलता गया है अब मैं थोड़ा और इसको simplified way मे लिख हूँ तो मैं लिख सकता हूँ कि A to the power x equals to 1 plus क्या x into log A plus क्या लिख सकते हैं लिख सकते हैं इसको कि x log A का whole square upon 2 factorial plus x log A to the power 3 upon 3 factorial plus ऐसे डॉट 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 फिर से plus क्या x log A to the power n upon n factorial plus ठीक है तो यही हमारा A to the power x का expansion होता है McLaurin's theorem से तो इस्टूडेंट अब आपको याद करने की जरूद नहीं है अगर आपको McLaurin's theorem पता है तो आप ऐसे solve कर सकते हैं तो इस्टूडेंट यही मेरा question solve होता है तो अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लग प्लीज हमें support करें चैनल को support करें ऐसे ही मैं नए नए वीडियो लाता रहता हूं मिलते हैं अगले वीडियो में thank you so much for watching the video